अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब माशाल्लाह बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ परफेक्ट और बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी लजीज momos की चटनी की रेसिपी। देखिए, चटनी अच्छी नहीं होगी तो momos खाने में मज़ा नहीं आएगा, इसलिए रेसिपी को एंड तक देखिए। बहुत ही मज़ेदार चटनी बनने वाली है और इस चटनी को आप पंद्रह दिन के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो बस एक बार बनाइए और हफ्तों तक इसको एंजॉय करिए। तो चलिए फटाफट से रेसिपी को देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें लेना है एक पैन। पैन में हम डाल देंगे कम से कम 200 ग्राम के बराबर पानी और उसमें हमें इस तरह से कट लगा के डालना है तीन बड़े साइज़ के टमाटर। टमाटर एकदम लाल होना चाहिए, कच्चे टमाटर से आप इस चटनी को बिल्कुल नहीं बनाएंगे। और उसके बाद मैंने यहाँ पर ली थी पीस मिर्ची और इस मिर्ची को मैंने एक घंटे के लिए पानी में सोक करके रख दिया था। तो पानी के साथ ही इस मिर्ची को हम टमाटर में डाल देंगे। अगर थोड़ी बहुत आपको मिर्ची कम करना है या ज़्यादा करना है तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकती हैं। देखिए, अगर आप रेसिपी को स्किप किए बिना देखेंगे तो चटनी बहुत टेस्टी बन के तैयार होगी।
अब देखिए, जैसे ही टमाटर और मिर्ची में उबाल आना शुरू हो जाएगा तो इसको हम कवर करके कम से कम 10 मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे ताकि हमारी मिर्ची और अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और टमाटर भी हमारे एकदम सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकती हैं जो टमाटर है काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको दिखाती हूँ कि स्टार्टिंग में हमने जो टमाटर में कट्स लगाए थे जिसकी वजह से टमाटर का जो छिलका है वो आप बड़ी आसानी से निकल जाएगा। अगर आप इस तरह से टमाटर में कट्स लगा के टमाटर को बॉईल करती हैं तो उनका जो छिलका होता है बड़े आराम से निकल जाता है। तो सारे ही मिर्ची और टमाटर को हमने एक बड़ी सी थाली में निकाल लिया है और टमाटर का जो छिलका था उसको भी हमें रिमूव कर लेना है। अब इस सारे सामान को हम अच्छे से ठंडा कर लेंगे और इस नाइफ़ की हेल्प से या किसी और स्पून की हेल्प से आप टमाटर को इस तरह से थोड़ा सा मैश कर लें। चटनी को बहुत ही अच्छा फ्लेवर देने के लिए अब हम इसमें ऐड करेंगे धनिया के डंठल। तो एक मुट्ठी भर के आप इस तरह से बिल्कुल ताज़े और फ्रेश धनिया के डंठल को ज़रूर ऐड करें। उसके बाद एक मुट्ठी भर के हम कम से कम डाल देंगे इसमें आठ से दस बड़ी बड़ी कलियां लहसुन की और उसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा।
अब हम ऐड कर देंगे एक हरी मिर्ची, इस तरह से तोड़कर डाल दें आप। अब सारे सामान को हम अच्छे से ठंडा करके हल्का सा दरदरा पीस लेंगे, ना बहुत ज़्यादा बारीक पीसना है और ना बहुत ज़्यादा मोटा। अब हमने यहाँ पर लिया है एक पैन, उसमें हम डाल देंगे सिर्फ एक टेबल स्पून के बराबर मस्टर्ड ऑयल या फिर आपके पास जो तेल हो वो डाल दें। और इसमें डाल देंगे एक टीस्पून भर के कटा हुआ लहसुन और एक टीस्पून भर के हमें डालना है कटा हुआ बारीक अदरक और उसके साथ ही बारीक कटी हुई प्याज हम डाल देंगे एक मीडियम साइज़ की। बहुत ज़्यादा बड़ी प्याज नहीं लेना है, मीडियम या फिर छोटे साइज़ की प्याज को बिल्कुल बारीक बारीक काट कर डाल दें आप।
देखिए गाइस, इस टाइम आप गैस की फ्लेम को स्लो पर रखें और बराबर चलाते हुए अदरक लहसुन प्याज को एक मिनट के लिए अच्छे से तल लेंगे। ध्यान रहे कि ये गोल्डन नहीं हो पाए। और एक मिनट के बाद हम यहाँ पर डाल देंगे वही चटनी जो कि हमने ऑलरेडी पीस कर रखी है। देखिए, इस चटनी को पीसते टाइम अगर आपको पानी की ज़रूरत पड़ती है तो जिस पानी में हमने टमाटर और मिर्ची को बॉईल किया था आप उसी पानी का पीसते टाइम यूज़ कर सकते हैं। और वही बचा हुआ पानी मैंने इस चटनी में थोड़ा सा डाल दिया है क्योंकि चटनी को हमें बहुत ज़्यादा थिक नहीं करना है। तो आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकती हैं, बस इसी तरह से लूज़ चटनी हमें रखना है। चटनी में जैसे ही बॉयल आना शुरू हो जाएगा तो इस स्टेज पर हम डाल देंगे कम से कम क्वार्टर कप के बराबर विनेगर और इसके साथ ही हमें यहाँ पर डालना है सिर्फ एक टीस्पून सोया सॉस। तो इन दोनों चीज़ों को डालने के बाद ही हमारी चटनी में एकदम परफेक्ट टेस्ट आएगा, जैसे कि momos की चटनी में होता है। और उसके साथ ही सिर्फ एक टीस्पून हम यहाँ पर डाल देंगे टमाटर सॉस और उसके बाद डालना है हाफ टी स्पून नमक, या फिर नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकती हैं। और उसके साथ ही हम डाल देंगे सिर्फ एक टीस्पून शक्कर और उसके साथ ही हमें डाल देना है एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, जिससे हमारी चटनी में बहुत अच्छा सा कलर आ जाएगा। अब इन सारी ही चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम को हम स्लो करेंगे और इस चटनी को कवर करके रख देंगे पकने के लिए कम से कम पाँच मिनट के लिए, ताकि इसका जो कच्चापन है वो निकल जाए। तो गाइज़, इस चटनी का जो टेक्सचर है वो कुछ इस तरह होना चाहिए। अगर आपको ये चटनी एकदम बारीक पसंद है तो बारीक भी पीस ले, लेकिन इस तरह से हल्की सी अगर आप दरदरी पीसेंगी तो ये खाने में भी टेस्टी लगती है और देखने में भी काफ़ी अच्छी लगती है। देखिए गाइस, जो momos की चटनी की कंसिस्टेंसी होती है वो कुछ इसी तरह से होती है, वो थोड़ी सी रनी होती है। अगर आप चाहती हैं इसको थोड़ा और थिक बनाना तो थोड़ी देर के लिए आप इसको और ज़्यादा पका सकती हैं, वरना जो momos की चटनी की परफेक्ट कंसिस्टेंसी होती है वो इसी तरह होती है। तो बस फाइनली हमारे यहाँ पर लजीज chatpati momos ki chutney बनकर एकदम तैयार है। इस चटनी को आप एयर टाइट जार में भर कर फ्रिज में कम से कम पंद्रह दिन के लिए स्टोर करके रख सकती हैं। तो बस गाइज़, इस momos की बहुत ही ज़्यादा चटपटी चटनी को आप इंजॉय करिए अपने मनपसंद खाने के साथ। और मुझे बताना बिल्कुल भी नहीं भूलें कि आपको ये momos की चटनी कैसी लगी है। मिलती हो नेक्स्ट रेसिपी में। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय।